सौमवार को नामंगर प्रक्रिया के तीसरे दिन चाता विधान सभा सीट पर सपा रास्टिये लोगदल गटबंदन प्रत्याशी के रूप में ठाको टेशपाल सिंग ने अपना नामंगर पत्र धाखिल किया है। नामंगर प्रपत्र भनने के बाद नियोनियोस को दिये साक्षात कार में उन्होंने कहा कि छाता के विकास के एजेंटे पर वेस्ट चुनाव लड़ेंगे। इस दोरान उन्होंने अपनी जीत का दावा किया है। ठाको टेशपाल सिंग से सुनिये छाता च्छेत्र के विकास और 2022 के चुनाव को लेकर उन्होंने क्या कहा। जो कि छाता च्छेत्र की है। जो आपातका लगा हुआ था पिछले पांस साल से चाता च्छेत्र में वो आपातकाल कि खतम हो गया। को इसकतार रखाया उल्टे सीधे मुकदमां फसा फसा के लोगों का उत्पीडन करके इस तरह से सता रहे थे जैसे अमर्जेंसी में लग जाती हो छेतर में इमर्जेंसी लगा रहती जोरी जबरदस्ती सब काम कराते थे तो अब वो चाहिए में न काय मर्जेंसी खतम हो गई है वो आपातकाल खतम हो गया चाहता चेतर में भाजपा के पांच साल करकाल को आपके स्टाइश से आंक लें बाजपा का कारकाल पूरे 5 साल में सिवाए अपना घर बनने के अपने रिस्तेदालों को मजूद करने के लिए अपने जोब बुट भी पर स्थाबित कर दिया थे पांसाल से का चले गए थे रोज आन्दोलना नोगे ते रोज भूरा था पांसाल मंत्री रहे इनी कि इसकार काल बंद भी ती जब बस्पाम मंत्री थे और अब कहरें चाली हो जाए जूट बोलें महा जूट बोलें यह जूटें काम योगी सरकार में हुआ है योगी सरकार में कुछ काम ही नहीं हुआ है काम केबल यह हुआ है कि मंत्री अपने घर भरते रहें अपने लोगों को चहेतों को घर भरवाते रहें ऐसे जो उनके नोमंदाए ना जो गोवट डारा करते थे उनके उनकी चार-चार करोरी कोठी बन नहीं मतरा में आज ये इस्तिती बना दिया उन्होंने पूरे चेत्र को इतना लूट के खा गए पूरा लूट लिया पूरे चेत्र को अब यह अंतिम समय अब उन्हें जाना है तैह है और आप एक सवाल पूछ रहेते हैं न मुझसे कि अभी आमने सामने आ रहें जा रहे पिछला चुनाव आप नहीं जीत पहें इस बार फिर उनका कहना है कि इस बार भी जिस तरीके से सट्रे का चॉनाब जीते हैं फिर बाईस को शितने जा रहे हैं क्योंको सब्षाभ वो लडए थे क करता हम लड़ाए हूं लड़ाई है तो आम ने सामने हमारी उसकी लड़ाई है हम क्या लड़े लड़े हमी लड़े से यो जब पिछली बार उन नहीं झूस्पट पोला था कि मेरा अंतिम चुनाव और अंतिम हम में चुनाव मैं महीं जो ह पूरी सो परसेंट और सो से उपर भी कुछ होता है तो वह परसेंट है और जैसा कि अभी बताया कि पार्टी का ये निर्देश तो चुनाव में पापा खड़े होंगे और लड़ेंगे और उसके बाद में संगठन के लिए में मजबूती से काम करूंगा लगों में यह कि सत्रह में आप लड़े फिर बाइस में लच्मिनारा के सामने अपने पिताजी को अपने मेधान में पार्टी ये पार्टी का फैसला है और पार्टी के फैसले का मैं आदर इसलिए करता हूं क्योंकि जो सामने做 लक्ष्म görün disappoint जी है उन्होंने पिछली वार भी तो परिख की आप पिछी चुनाव है तो पर्टी चाहती थी कि आप अर्फ्री चुनाव पिछला तो नहीं रहा लेकिन अपकी बाड़ आपका जीत का समीकरण मैं जंता ही कुनाव को लड़ रही है मैं यहीं बता रहा हूं कोई जाती हो कोई साभ बंदन जंता ने तोड़ दी है जाती धर्म अतुल सुसोदिया चुनाव मैदान में रहे थे आने वाले समय में देखना होगा कि छाता बिधन सवा का बिधायक 2022 में कौन बनता है नीज़ कंपरसंद संतो सिंग के साथ गोबिन भारत द्वाज